जाए हिन्द जाए हिन्द जाए हिन्द अबनाचल पुरेश मनिपूर, मेगालाय, नागालैंड, सिक्कीम और त्रिपुरा के राजपाल महोदाय और मुख्यमंत्री गण केंद्रिय केबिनेट के मेरे साथ ही, राज्यों के मंत्री गण, सांसत साथ ही, सभी विधाय गण, अन्य सभी जन्प्रतिनी दी और इन सभी राज्यों के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों पूरे देश में विक्सित राज्य, विक्सित राज्य से विक्सित भारत, इसका एक राष्ट्रिय उत्साव, तेज गती से जारी है आज मुझे विक्सित नौर्थिस के इस उत्सव में, नौर्थिस के सभी राज्यों के साथ एक साथ हिस्सेदार मनने का आउसर मिला है। आप सभी इतनी भारी संख्या में यहां आए हैं। मनिपूर, मेगालै, नागालैंड, सिक्केम और तिपुरा से भी हजारों संख्या में लोग टेक्नलोजी के माध्यम से इस कारकम में हमारे साथ जुड़े हुई है। दिख्षित नौर्टिस का संकल्प लेने के लिए मैं आप सभी का रदय से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ। मैं अरुणा चल अने को बार आया हूँ। लेकिन आज मिजाज कुछ अलगी नजर आ रहा है। याने जहां मेरी नजर पहुँच रही हैं लोग ही लोग हैं। और उसमें भी माताए बहनों की संख्या अदभूत अदभूत वाता बरना है। साथ्यों नौर्थ इस्ट के विकास के लिए हमारा विजन अस्ट लक्ष्मी का रहा है। साथ एशिया और इस्ट एशिया के साथ भारत के ट्रेड, टुरिजम और दूसरे रिस्तों की एक मजबूत कड़ी यह हमारा नौर्थ इस्ट बनने जा रहा है। आज भी हाँ एक साथ 55,000 करोड रुपी 55,000 करोड रुपी से अधिके प्रोजेक्स उसका लोकारपणिया सिलान्यास हुआ है। आज अरुनाचल प्रदेश के 35,000, 35,000 गरीप परिवारों को अपने पक्के घर मिले हैं। अरुनाचल प्रदेश और त्रिपुरा के हजारों परिवारों को नल कनेक्शन मिले हैं। नॉर्ट इसके अलग-अलग राज्यों में कनेक्टिविटी से जुड़े अनेक प्रोजेक्स का सिलान्यास और लोकारपण हो रहा है। बीजली, पानी, सडक, रेल, स्कूल, अस्पताल, तुरिजम, अंगिनत विकास के ये इंफ्रास्रक्चर नॉर्ट इसके हर राज्य के विक्सिद बनने की गारंटी लेकर गया है। नॉर्ट इसके विकास पर हमने जितना निवेश बीटे पांच वर्ष में किया है। यहने पहले जो कॉंग्रेस के या पुरानी सरकारे करती थी, उससे करीब करीब चार गुना। फोर टाइम ज्यादा इसका मतलब यह हुआ कि हमने जो काम पांच साल में किया, जितना धन पांच साल के लिए लगाया, इतना ही काम करने के लिए कॉंग्रेस को 20 साल लग जाते है। क्या आप 20 साल इन से जार करते क्या, 20 साल इन से जार करते क्या, यह जल्दी होना चाहिए। मोदी कर रहा है और नहीं कर रहा है। आप खुशा हैं। साथियो, नौर्थ इसको धान में रखते हुए, हमारी सरकार ने विशेश तोर पर मिशन पांच ओईल की सुदुवात की थी। आज इसी मिशन के तहट पहली ओयल मिल का लोकारपन हुआ है। यह मिशन भारत को खाद्य तेल के मामले में, एडिबल ओयल, इसके मामले में आत्म निर्भरतो बनाएगा ही, यहां के किसानों की भी आए बड़ेगी। और मैं आभारी हूँ, नौर्द किस के किसानों का, के पांच मिशन सुरू करने के बाद, बहुत बड़ी मात्रा में हमारे किसान भाई बैन, पांच की खेती में आगे आए हैं, जो एक बहुत बड़े उजवल भविश्का काम होने वाला है। साथियों, मोदी की गारंटी, मोदी की गारंटी ये तो सुनी रहें आप लोग, लेकिन मोदी की गारंटी का मतलब क्या होता है? ये ज़रा अरुनाचल में आएंगे ने, इतने दूर सुदूर, आपको साक्षात नजर आएगा, पुरा नौर्दी देख रहा है कि मोदी की गारंटी कैसे काम कर रही है। अब देखिए, 2019 में, यही से मैंने सेला टनल का सिलान्यास करने का काम किया था, याद है न, 2019 में, और आज क्या हुआ, बन गया कि नहीं बन गया, बन गया कि नहीं बन गया, क्या इसको गारंटी कहते है कि नहीं कहते हैं, यह गारंटी पक्की गारंटी है कि नहीं है, देखिए, 2019 में, डोनी पोलो एरपोर्ट का भी सलानेस मैंने किया था, आज ये एरपोर्ट शांदार सेवाय दे रहा है कि नहीं दे रहा है अब बताईए अगर मैंने 2019 में किया ना तो कुछ लोगों में लगता था कि मोधी तो चुनाव के लिए कर रहा है बताईए मैंने चुनाव के लिए किया था कि आपके लिए किया था और उन्हें अकल के लिए किया था ये नहीं किया था समय कोई भी हो वर्ष कोई भी हो महिना कोई भी हो मेरा काम सिर्फ और देश वाद्शों के लिए होता है जनता जनादन के लिए होता है आपके लिए होता है और मोदी की ऐसी गारंटी जब पूरी होती है तो नौर्थ इस भी हर कौने से मैं कह रहा है यहां की पाड़ियों से भी गुंज सुनाई दे रही है यहां की नदियों के कलरव में भी शब्द सुनाई दे रहे है और एक ही आवाज आ रही है और क्या आप पुरे देश में से भाए अपकी बार 400 बार अपकी बार एंडिये सरकार 400 बार एंडिये सरकार अपकी बार फूरी ताक्त से बोलिए पूरे नोर्थ इसको सुनाई दे अपकी बार आपकी बार साथ व्योग दो दिन पहले ही केंद्र सरकार ने नौर्थ इसके अउद्योगी क्विकास को बढ़ावा देने के लिए उन्नती योजना को एक नया रूप और उसको एक विशाल बायरे के साथ मंजूरी दी आप उस देख छोटी फिल्म अभी देखिए आपने और हमारी सरकारी कारेशाली देखिए एक ही दिल में नौर्टिफिकेशन जारी कर दिया गाइडलाइज बना दी और आज मैं आपके सामने आकर आप लोगों से उन्नती योजना का लाब लेने का आवान कर रहा हूँ इस देख कुछ 40-45 गंटों में हो रहा है दस सालों में हमने यहां आधुनिक इंफ्रास्रक्टर को विस्तार दिया लगबग एक दर्जान शांती समझोते लागू किये हमने अनेक सिमा विबात सुल जाए अग्विकास का अगला कदम नौर्थिस में इंडस्ती के विस्तार करने का है दस हजार करोड रुपिय की उन्नती योजना नौर्थिस में निवेश और नोकरियों की नई सम्भावना लेकर आएगी इसने यहां मैनिफेक्टरिंग के लिए नए नए सेक्टर और सर्विस जुड़ेगे नए उद्योग लगाने के लिए सरकार मदद देगी मेरा पूरा जोर इस बात पर रहा है कि इस बार इससे स्टार्ट अप्स, नई टेक्नोलोजी, होमस्टे, टूरिजम ऐसे अनेग शेत्रों में जो युवा हमारे आना चाहते हैं मैं उन नव जवानों को पूरा पूरा सपोर्ट करने की गारेंटी देता हूँ मैं नौर्थ इसके सभी राज्जों के हुआउं को रोजगार के नए अवसर देने वाली इस योजना के लिए अनेक अनेक शुपकामनायवर बधाई देता हूँ साथियों नौर्थ इस्ट में महिलाओं का जिवन आसान बनाना उन्हें नए अवसर देना ये बीजेपी सरकार की प्रात्विक्ता है नौर्थ इस्टी बेहनों को मदद करने के लिए कल आंतर राष्ट के महिलाओं दिवस पर हमारी सरकार ने गैस सिलेंडर के दाम में सो रुपिये की और कभी कर दी नौर्थ इसमें हर घर नल से जल पहुँचाने का काम भी बहुत सफलता पुर्वा आगे बढ़ा है और इसलिए मैं मुख्यमंत्री जी को और उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और आप देखिए आज अनेक विकास के कामों में दोर तीस हमारा अरुणा चल पूरे देश पर टॉप कर रहा है बताईए पहले तो मान लिया था यार यहां तो सब आखरी में होगा आज जैसे सूरज की किरन पहले आती निया वैसे विकास के काम भी सबसे पहले यहां होने लग गए हैं आज यहां अरुणा चल प्रदेश में 45,000 परिवारों तक पीने का पानी पहुंचाने के प्रजेक्ट का लोकारपन हुआ है अंबरेत सरोवर अभ्यान के तहद में हाँ अनेक सरोवर बनाए गए हैं हमारी सरकार ने गाउं की बहनों को लग पती दीदी बनाने का भी बहुत बड़ा अभियान चलाया है इसके तहद स्वयम सहायता समुहों से जुड़ी नौर्थ इसकी हजारों बहने लग पती दीदी बन चुकी है अब हमारा लग देश में तीन करोड बहनों को लग पती दीदी बनाने का है इसका भी बड़ा फाइदा नौर्थ इसकी महलाओं को होगा बहनों बेटियों को होगा साथियों भाजपा सरकार के इन प्रयासों के बीच कॉंग्रेस और इंडी गढ़बन्दन क्या करते रहते हैं यह आप अच्छी तरह जानते हो लोग क्या कर रहे हैं अतीत में जब हमारे बॉर्डर पर इन्हें आधुनिक इंफासेक्टर बनाना चाहिए था कॉंग्रेस की सरकारें गोटाले करने में वर्थ थी कॉंग्रेस हमारी सीमा को हमारे सीमा के गावों को अविक्सित रखकर देश की सुरक्षा से खिलवार कर रही थी अपनी ही सेना को कमजोर रखना अपने ही लोगों को सुविदा और समुरुद्धी से बंचीत रखना यही कॉंग्रेस के कार्य करने का तरीका है यही उनकी नीती है यही उनकी रीती है साथियो सेला टनल पहले तो बन सकती थी बन सकती थी नहीं बन सकती थी लेकिन कॉंग्रेस की सोच और प्रास्थिक्ता कुछ और थी उनको लगता है पार्लामेंटे एक दो सीड है यार इतना काम क्यों करें इतने पैसे क्यों लगाएं मोदी पार्लामेंट मेंबरों की गिंती करके काम नहीं करता है देश की आवश्रक्ताओं को थान में रखके काम करता है केंदर में मजबूत और राष्ट रहित को प्रात्विक्ता देने वाली सरकार ने 13,000 फिट की उचाई पर मैं तो देश्र के नौजवानों को कहूंगा कि इस टरनल को देखने के लिए आना चाहिए कैसे हमारे यहां काम हो रहा है 13,000 फिट की उचाई पर यह शांदार टरनल बनाई है और मैं सेला के भाईयों बेहनों से कहना चाहता हूँ आज वेधर के कारण मैं वहां पहुंच नहीं पाया हूँ लेकिन मैं आपको बादा करता हूँ मेरी तीसरी टम में मैं जुरूर वहां पर आऊंगा आप लोगों को मिलूंगा इस टनल से तमांग में हमारे लोगों को आल वेधर कनेक्टिविटी मिली रही है इस्थानिय लोगों के लिए आना जाना और ट्रांस्पोर्टेशन आसान हुगा इसे अरुना चल में टूरिजम को विस्तार मिलेगा ऐसे अनेक टनल्स पर आज इस पूरे क्षेत्र में बहुत तेजी से काम हो रहा है साथियों कॉंग्रेस ने तो बॉर्डर के गावों को भी नजर अन्दाज कर रखा था उन्हें देश का अंतिम गावों कहकर अपने हाल पर छोड़ दिया था हमने इन्हें आखरी गावों नहीं मेरे लिए तो ये देश का प्रथम गाव है प्रथम फर्स्ट विलेज और हमने प्रथन ग्रावों माना और वाइब्रेन विलेज प्रोग्रेम शुरू कर दिया आज यहां करीब सवा सो बॉर्डर विलेज के लिए रोड प्रोग्रेक्ट का काम शुरू हुआ है और डेड़ सो से दिक गावों में रोजगार से जुड़े टूरिजम से जुड़े प्रोग्रेक्ट का सिलान्यास हुआ है ट्राइट में भी जो सबसे पिछड़ी जनजातिया है उनके विकांस के लिए भी पहली बार हमने पी-म जन्मन योजना बनाई है आज मनिपूर में ऐसी जनजातियों की बस्तियों में आंगनवाडी सेंटर्स का सिलान्यास किया गया है त्रिपूरा के साबरूम लैंड पोर्ट के से शुरू होने से नौर्थ इसको एक नया ट्रांजिट रूट मिलेगा व्यापार कारोबार आसान होंगा साथ्यों connectivity और बिजली यह ऐसे काम है जो जीवन भी आसान बनाते हैं और कारोबार भी आसान बनाते हैं आज आज दी के बाद से लेकर 2014 तक नौर्थ इस्ट में यह आकड़ा याद रखिये नौर्थ इस्ट में दस हजार किलोमेटर नेशनल हाइवे बनाए गए ते हैंने साथ दसक में जबकि बीते दास वर्सों में शिरफ दस वर्सों में शेह जार किलोमेटर से अधीक नेशनल हाइवे बनाए गए हैं जीतना काम साथ दसक में हुआ उतना मैंने एक दसक में करीब करीब किये दिया है 2014 के बाद नौर्थ इस में करीब 2000 किलोमेटर नई रेल नाइन बनी है पावर सेक्टर में भी अभूत्पुर्व काम हुआ है आज ही अनुनाचल में दिबांग मल्टी परपर हाइडो परवर प्रोजेक्ट और त्रिपुरा में एक सोलर प्रोजेक्ट पर काम शुरू हुआ है दिबांग डेम देश का सबसे उंचा डेम होने वाला है यानि भारत के सबसे बड़े पूल की तरह ही सबसे बड़े डेम की उपलब्दी भी नौर्थ इसको मिलने जा रही है साथियों एक तरफ मोदी विख्षिद भारत के निर्मान के लिए एक एक इट जोड़कर युवाओं के बहतर फ्यूचर के लिए दिन रात काम कर रहा है वहीं दूसरी तरफ और मैं दिन रात कहता हूं तो मुझसे जाधा लोग कहते हैं कि मोदी जी इतना काम मत करो आज ही आज ही मैं अरुनाचल प्रदेश, आसाम, बंगल और उत्तर प्रदेश चार राज्ये में कारकम करना वाला हूं एक दिन मैं वहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस के इंडी घडबंधन के परिवारवादी नेताओं ने जब यह मैं काम कर रहा हूं न तो उन्हों ने जरह मोदी पर हमले बढ़ा दिये हैं और आज के लोग पूछ रहे हैं मोदी का परिवार कौन है कौन है मोदी का परिवार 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 कान खोल के सुल्ड़ों गाली देने वालों यह रूना चलके पहड़ों में रहने वाले हर परिवार कह रहा ह यह मोदी का परिवार है। ए यह परिवारवादी सिर्फ अपने ही परिवार का फाइदा देखते है इसलिए जहां वोट नहीं वहाँ यह ध्यान नहीं देतें अनेक दसो तो को तक देश में परिवारवादियों की सरकार रही तभी नौर्थ इसका विकास नहीं हो पाया नौर्थ इस पार्लामेंट में कम सदर से भेता हैं इसलिए कॉंग्रेस के इंडी गड़ बनने आपकी परवा नहीं की आपकी चिंता नहीं की आपके बच्चों के भविश्य की चिंता नहीं की इनको अपने ही बच्चों की चिन्ता थी वो अपने बच्चों को ही सेट करने में लगे है आपके बच्चे अपसेट हो जाए उनको पही परवा नहीं है आपके बाल बच्चे किस हाल में इसकी परवा इनोंने कभी नहीं की और न कभी करेंगे लेकिन मोदी के लिए तो दूर सुदूर बैठा चाहे वो जंगल में रहता हो चाहे पहड़ों पर रहता हो चाहे दूर दूर के छोटे गाउं में रहता हो हर एक व्यक्ती हर एक व्यक्ती हर एक परिवार यह सारे मेरे परिवार जब तक हर व्यक्ति का पक्का घर, मुप्त राशन, शुद्ध पीने का पानी, बिजली, टॉयलेट, गैस कनेक्शन, मुप्त इलाज, इंटरनेट कनेक्शन, ऐसी सुविदाएं न पहुँचे, तब तक मोदी चैन से नहीं बैठ सकता, आज जब ये मोदी के परिवार पर सवाल उठाते हैं, तो जैसा मेरे अरुडा चल भाई, बहन कह रहा है, देश कह रहा है, उनको जवाब दे रहा है, हर परिवार कह रहा है, मैं हूँ मोदी का परिवार, हर परिवार कह रहा है, मैं हूँ मैं हूँ मेरे परिवार जनो, जो आपका सपना है, जो आपका सपना है, आपका सपना वो मोदी का संखल्प है, आप इतनी बड़ी संख्या में हमें आशिरवाद देने के लिए आए, एक बार फिर आप सभी को, पूरे नौर्थिस को, विकास कारियों की बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, और इस विकास उत्षों के आनन्द में, यहां मेरे सामने जो भी लोग हैं, उनसे मेरा अग्रह हैं, अपना मोबाईल फोन बहार निकालिए, सब लोग अपना मोबाईल फोन बहार निकाले, और अपने मोबाइल फोन का फ्लेश लाइट चालू कीजिए सब लोग मोबाइल फोन का फ्लेश लाइट चालू कीजिए ये सेला टनल के उत्षाव कोप के लिए ये विकास के उत्षाव के लिए देखे चारों तरफ वा क्या आंदने जा रहा है शाबाद ये हैं देश को भी शक्ती देने का इशारा देश को शक्ती देने वाला नजारा सब अपना सब अपना मोबाईल फोन निकाल करके ये पुरे नॉर्थिज के भाईबेंग जा बैठे उनको भी मैं कहता हूँ अपना मोबाईल फोन निकाल करके फ्लासलाइट चालू कीजिए मेरे जाज बोलिए भारत माता की बाइस लाइड चालो रखे बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाज